हेलो बॉस ये इतना असान नहीं है हम बहुत करीब हैं आप को इंट्री मारनी ही होगी पीज बॉस झाल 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 सर तिशोर सर वो हमें यहां से जाने नहीं देगा तो क्या करें सर यहां से निकलने का एक ही रास्ता है कौन से रास्ता मैं सिर्फ तीन तक के रहुगा ठीक है तुम उस रास्ते जाएंगे वो बहुत खतरना के बॉस जैसे ही तुम उस रास्ते से भागोगे मैं दूसरे रास्ते से भागोगा फिर यह मेरा पीछा करेगा डिस्ट्रैक्शन स्ट्रैटिजी सुपर बॉस पर आपका क्या होगा बॉस किशोर बॉस तुम भी जवान हो तुम्हारा एक सुनहरा भाविश्य है तुमने अभी तक अपने गन तक नहीं चलाई गन तो मिरे पास है भी नहीं आप बिल्कुल सरी कह रहें बॉस लेकिन बॉ ये वक्त एमोश्नल होने कर नहीं है ठीक है वन तु त्री फॉर फाइव सिकस एक प्रीज वेड बॉस पोस बोस रेडि एक दो तीन पोस आप वहाँ क्यों खडें इस लाश्ते से भागिए ना ओवाँ तुम आवी तक प्लान समझ नहीं पाए इन्हें मेरी सेफटी की जरा भी चिंदा नहीं है दो साल से मैं इनका प्ये हूँ पर हमेशे इनके जहां से मैं आ ही जाता हूँ आप लोग यही सोच रहे हैं ना कि इन मामूली से फूलों के लिए मैं इनका गुलाम बना हुआ हूँ पर मैं आपको बता दू कि सुगंद को महसूस करना इनका जुनून है इनके घर में लैब है, मेरा मतलब परफ्यूम लैब परफ्यूम बनाने में मेरे बॉस पूरे यूरोप में फेमस है बूची ग्लूम, रोबो बकानो, सैल्विन क्लीन जैसे बहतरीन ब्रैंड्स को मेरे बॉस ने ही बनाया है मुझे एक केले की ज़रूरत है सॉरी बॉस, जो आखरी बचा था वो तो मैंने खा लिया कोई चांस नहीं है बॉस, पूरे घर में तो गया लैब में भी एक भी केला नहीं बचा बॉस का ये टैलेंट मेरे लिए मुसीबर बन गया है इनकी सुमने की शक्ती भालू से भी तेज है वेरी पावरफुल नोज उस डस्ट बिन से खुछ बवा रही इसमें सड़े हुए केले हैं बॉस क्या हुआ बॉस, एक चीज तो भूली गया क्या चीज? वो मास्क देना अभी देटा हूँ आपने मुझे पहले क्यों नहीं बत रहा है बॉस बॉस का ये स्पेशल टैलेंट कभी-कभी बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी कर देता है ये खुश्बू के प्रेमी है और हमेशा गंडी बद्बू से दूर भागते है बॉस, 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 क्या हुआ बॉस, क्या हुआ आस-पास कुछे मशली पका रहा है बॉस, या कई किलोटर तो इंसान तो क्या घर भी नहीं है शायद ये बद्बू किसी दूसरे शहर से आ रही है अब आप दूसरे शहर की बद्बू मी सुंगने लग गए बॉस मैं कुछ लेकर आता हूँ मेरे बॉस की एक और खासियत है इन्हें सब कुछ वेल मैनेज चाहिए घर में फरनीचर से लिकर तकिया तक सब कुछ सेट होना चाहिए उनकी अपनी अपनी जगहे पर खाने पीने के मामले में भी इन्हें सफाई बहुत पसंद है अगर प्लेट में जड़ा सी भी गंदगी हो तो खाना इनके गले से उतरता नहीं है इसलिए मेरे बॉस हमेशा डिस्पोसिबल प्लेट और कप का इस्तेमाल करते हैं इनकी लाइफ में हर चीज यूज और थो है वैसे तो मेरे बॉस एक नंबर के संकी है पर इनका दिल बहुत अच्छा है बॉस की कहानी से पहले आपको इनके दादा जी के बारे में कुछ जानना पड़ेगा तो चलिए फ्लैश बैक में 1928 में एक अंग्रेज भारत से कुछ मज़दूर बिटिश ले गए ताकि वो वहाँ पर एक बिकार सा पुल बना सके उन्ही में से एक थे मेरे बॉस की दादा जी आते समय उस शिप के कैप्टन की मौत हो गई वैसे वो कैप्टन बहुत ही बलमाश था सारे हिंदुस्तानियों ने अंग्रेजों को जहाज से नीचे फेक दिया और फिर वो जहाज इंग्लेंड जाने के बजाए सीधे पहुच गया पॉर्चिकल और उन लोगों ने उस जहाज को रिश्वत के तोर पे दी दिया वहाँ की लोकल गवर्मेंट को और उसके बदले उन हिंदुस्तानियों को उपहार के तोर पर एक जमीन दी गई जिसका नाम था कैसेंडरा उनके दादा जी वहाँ पर आराम से जिंदगी गुजारने लगे जहाँ स्मार्ट फोन तो नहीं दे लेकिन जिंदगी स्मार्ट थी उन्होंने वहाँ बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू किया अपने सारे रिष्टेदारों को उन्होंने कैसेंडरा में बुला लिया और धीरे धीरे वहाँ की आबादी भी बढ़ने लगी जहाँ पहले आबादी 752 वो बढ़कर अब 36,000 तक पहुँच गई थी और धीरे धीरे वहाँ पर एक छोटा सा हिंदुस्तान बस गया और वो लोग बादचीत में पुरानी हिंदी भाषा का प्रयोग करते थे जैसे की breakfast को अलपहार, good afternoon को शुब मध्यवेला और good morning बन गया शुब दिन मैं यहाँ पर पिछले दो सालों से रह रहा हूँ लेकिन इनकी भाषा मेरे पल्ले तो बिलकुल नहीं पड़ती फिर भी मैं इस भाषा को समझने की पूरी कोशिश करता हूँ मेरे बास की पूरी कहानी अलग हुई होती अगर उनके दादा जी उस जहाज में नहीं होते तो फिर क्या होता सर मैंने तो अब डिसाइड कर ही लिया है मैं अब शादी करूँगा तो किसी पॉच्चगू लड़की से ही करूँगा क्या कि इंडियन लड़किया थोड़ी सी बिवकूफ होती हैं सर क्या है कि पिछले दो साल से मैं यहाँ पर हूँ और यहां के लगों से घुल मिल गया हूँ यहां के लग बहुत अच्छे हैं सर वैसे मेल जोल करना एक कला है सर ये कला हर किसी के पास नहीं होती है सर किसी के पास जरा उदर देख वो दिखने में इंडियन लग रही ना? हाँ सर, मैंने इसे पहले कभी नहीं नहीं देखा और मैंने पहले कभी आपको किसी लड़की को देखते हुए नहीं देखा सर वन लाच प्लीज इंडिस प्लीज और नो टाप गॉटर प्लीज गुची ब्लूम इंडियन? या? यह परफ्यूम मैंने बनाया है इस परफ्यूम से तुम्हारे बारे में बहुत कुछ पता चलता है ओ, फिल तुम समझदार हो और क्रीटिव भी हो लेकिन तुम्हारे आसपास के लोग तुम्हारी काभलियत नहीं देख पाते हैं लेकिन वो क्या सोचते हैं तो मुझकी परवाह नहीं करती हैं तो है उनकी साला की ज़रूत नहीं करेक्ट बोल रहा हूं हर से टेडे मुझे यहां पर लेकर आते हैं और फिर मुझे यहां से बाहर निकाल देते हैं ओने क्या लगता है कि मैं पिवकूफूं इनोंने मेरी सिंदकी नरग बना दी हैं पर एी आसेरे दोग अर्षा है कर दो दो एंग कर दो एंग पूंता इंग व्यूए व्यूए चैन से जोने भी नहीं देते हलो सर हलो किशोर किशोर यहाँ मैच शुरू होने माला है हेलमट जाए सर हाउ स्वीट ओफ यू सर आपने फोन करके मुझे याद दिलाया मैं कल मैच की हाईलेट देख लूँगा गुड नाइट सर कॉंडम चाहिए मेरी समझ में नहीं आरा कि मैं क्या कर रहा हूँ क्या मैं उनका पिये हूँ यह कुछ और हूँ इस वक्त उनके पीट में पंच भी नहीं मार सकता हूँ यह मेरे पीच्छे क्यों पढ़ रहा है अरे बबभुवाण अरे हो गया, आप्तो जा सर, आपका फोर प्ले हो गया हो तो, पावर प्ले कर सकते हैं सब हेल रहा है, यह क्या हो रहा है आप बना हेलमेट के शुरू हो गया सर, इसे यूज कीजिए वना दुरगटना घट जाएगी सर, मैं, एक बना दू सकते हैं आप, डैम, सर वो मैं, इसके पास एक था, अब डिस्टर्म मत करना, चाँ इने डिस्टर्म मत करना, बोलते हुए शर्म नहीं आती, आदी राख तुमारे ले पास रहा है okay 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 no no no, it was there so I really had a good time oh yeah मैं तमसे पूछने वाले थी? यह टाटू एग लड्की हे जिसे मैं बहुत पोस्तिक आर कर्ठा थ Character पयार किसे किया है? होट एंद एमोशनल आ लाइक आप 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 एवर हाद क्या हम दोबारा मिलेंगे? मैं समझ गई शायद नहीं आ थिंक इस बेस्ट इस वे किशोर एक कामकर उसे घर खोड़ दे, बहुत देरो चुकिया मैं जाहूं सर उसे छोड़ने के लिए? हाँ, जाना यार ठीक है, दो दिन के बाद आऊंगा मेरे बॉस के हाथ के टैटू की एक कहानी है छोटी सी कहानी उनकी लाइफ के बिगेस टर्निंग पॉइंट का एक रीजन है उनका फस्ट क्रश रोमा, ने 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 पूमा सुमा भाया, मुझे तो ये बहुत अच्छी लग रही है येस तुम क्या करती हो भूमा? भूमा नहीं सुमा चलो जूबी हो करती क्या हो तुम? मैडिकल की पढ़ाई कर रही हो नीरो सर्जन बनना ही मेरा सपना है तुम्हे एक सर्जन हो तो अपर क्या तुम मेरे भाई का खयाल नहीं रख पाओगी? मै, मैं कुछ समझी नहीं तुम्हे खाना बनाना आता है क्या? उमा तुम्हे एक कपड़े दोने दो आते है न? उमा नहीं, समा ना मुझे खाना बनाना आता है और ना ही कपड़े दोना और ना मैंने शादी के बारे में सोचा है हाँ, मतलग क्यो क्या तुम हमारे सेम का इसनमार गर रही हो? सुमा, सुमा प्लीज मच जाओ रोगो रोगो, मच जाओ, प्लीज स. U. M. A. S. U. M. A सुमा, वूमा नहीं उपमा नहीं मैं उनसे नहीं मिलने वाली ऐसा नहीं है, वूमा सुमा, सुमा तुमने वहां कुछ क्यों नहीं कहा, मैं तरफ तारी क्यों, तुम बस उनहीं की तरफ थे ऐसा करो, उनहीं के पास जाओ, क्योंकि हमारे बीच सब खतम हो गया दुबारा में तुम्हारा चेहरा भी नहीं देखू दी ऐसा बत करो सुमा सुमा तुम लोग इंसान हो या राक्षस, वो इतनी अच्छी लड़की है और तुमने उसके साथ पैसा किया तु चुपो जा, जिस लड़की को खाना बनाना नहीं आता, उसे शादी कॉन करेगा तु चुप कर संगीदा मुझे कोई कुक थोड़ी चाहिए मुझे तो बस मेरा आप जीवन साथ ही चाहिए तुम्हें का लगता है, औरतें सिर्फ खाना बनाने और सफाई का काम कर सकती है औरत ही औरत की दुश्मन है, ना क्या आपनी तु क्या, तुम्हें लगता है हमार पस और कोई रास्ता है क्या तुमने कभी खाना बनाया है, क्या कभी साफ सफाई की है क्या कभी कपड़े धोए है जिससे तु शादी करेगा, उसे या आना चाहिए ना वरना तुम्हारा घर कूड़े का धेर हो जाएगा ऐसे उबदेश दिना बंद करो मैं किसी को रख लूँगा पोचुगल में ये इतना असान नहीं है या कोई काम सखाली नहीं रहता तो मैं खुद करूँगा, मैं खुद करना सीख लूँगा बहुत हुआ, अब मैं यहाँ एक पल नहीं रुकूँगा मैं जा रहाँ यहाँ से भाया शोटा, तुझे इन राक्षासों के साथ रहने के बिल्कुल ज़रूत नहीं है मैं हूना, तू मेरे साथ आजा एई, खाना तो खा ले तो खा तो ये है मेरे बॉस की फैमिली ये है सोरना, दा बैट कॉब ये हर चीजों में टांग अडाती है ये है संगीता, डा गट कॉब प्यार के मामले में बिल्कुल मूफट लेकिन ये दोनों ही जालिम है और ये है श्वेता, मेरे बॉस की राडली बॉस के दादा जी की फोटो के बगल में एक फ्रेम है जो बॉस के पापा का है सदाशिव जी, वो तब चल बसे जब मेरे बॉस बारा साल के थे और तब से मेरे बॉस के माँ, पापा, हेड अफ दा फैमिली सिर्फ एक है उनकी माँ ये थोड़ी सी एमोशनल हो जाती है, कभी बैट कॉब बन जाती है उस दिन मेरे बॉस बहुत ज़्यादा दुखी थे वो कहीं बाहर भी नहीं गए क्योंकि उस दिन काफी बारिश हो रही थी डिप्रेशन में बॉस देवदास बन गए और कॉलेज के केमेस्ट्री लैब में वो कुछ करने की कोशिश कर रहे है और उस दिन बॉस ने अपने दग्रेट टैलेंट को पहचाना और वो पॉफ्यूम बनाने लगे सुमा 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 पुद्रा और ये है मेरे बॉस का नेक्स्ट टर्निंग पॉइंट हाँ, रुकिये, रुकिये, मैं आपके लिए लैंग्वेज को बदल लेता हूँ हलो साइम, तुम मुझे जानते हो, मेरा नाम है इसाबैला मैं शृती की बेस्ट फ्रेंड हूँ उसने मुझे बता है कि तुम बहुत अच्छे आदमी हो मुझे लगता है कि हमें कॉफी पीने चलना चाहिए तुम्हारा क्या ख्याल है? तो चलो कि मेरे बॉस की कॉफी समझ गया है न? ज्यादा मत सोचिए इनका नाम सैम है, सैम और उस रात मेरे बॉस को ये समझ में आ गया कि ये प्यार व्यार सब बकवास होता है और प्यार की चकर में नहीं पढ़ना चाहिए उस दिन के बाद से मेरे बॉस की हर रात रंगीन होने लगी विरे विरे लगी अच्छाप ड़्या कारण कार रात भर रे कांडे कारशा आज अच्छाव कर आडे बॉस की हरो या ले सो प्यूटा था, अच्छाव में अच्छावर है प्या बॉस्परा बॉस्पराव खूराही है wow,she is gorgeous look at her no no she is not bad she has a nice body come on man you can do it go talk to her seriously come on excuse me व्हार इन्नोंत इंडियन गल्डी और अभाव को अबाला वीन धेृट इंडियर और पुप बिल्डियों सेडिश भी। मिल्स अभी हुटेश हैं लेडियर आदिके ट्र被ण वाहिंग पिल्कुरिंग ईंडियर और ऑनुंट्राइब कुछ यह विटी what are you thinking you're beautiful you are a very handsome boy what are you doing man give a more come on more why me okay hey did you look at him look at him look at him hey hey did you see that she's his understood yeah go find someone else for yourself look at him look at him go go talk to her come on go talk to her hey beautiful should we go for a coffee what do you say just shut your mouth and get lost you don't like coffee tell me just buzz off okay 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 no problem this is why i said she is mine go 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 such a dangerous babe i love you more give me more डॉक्टर ने क्या कहा मा कुछ नया नहीं वहीं, ब्लड प्रेशा ज्यादा है शुगपक कंट्रोल करना होगा और क्या आप कभी साफ साफ नहीं बताती ये डॉक्टर मुझे दवाई दिना बंद कप करेंगे जबकि मैं जानती हूँ मैं जल्दी ही मरने वाली हूँ मा मैंने जिन्दगी में बहुत कुछ देखा अब और ज्यादा नहीं देखना चाहती आप उसके बारे में इतना क्यूं सोचती है वो नालायक है उसे नहीं पता जिन्दगी में चीजों को कैसे संजो कर रखा जाता है मैं जानती हूँ उसे मेरी बिल्कुल भी गद्र नहीं है आप देख लीजी कमा एक दिन जरूर होगी इसी बात का तो डर है कहीं उसके जानने से पहले मुझे कुछ हो गया और मैं तब उसके लिए बहुत मुश्किल होगी मा ज़स दिन उसे इतना प्यार करने वाली मिल जाएगी जितना मैं उसे करती हूँ मैं जहन से मर पाऊँगी मुझे उससे बात करने होगी जल्दी ही करने होगी किशोर, सर, जल्दी आ, नहीं तो देर हो जाएगी, आ रहा हूँ सर, हे, चल्दी करना यार, लेड हो रहा है, मा, हर संडे हम लौकी क्यों खाते हैं, मेरा मतलब हम कुछ नया बना सकते हैं, मैं बना दूँगा, करी, आलू का भरता, मैं शादी से पहले इंडिया में खाना बनाया करता था, मा ऐसी बात नहीं है, सदाशिवराव को लौकी बहुत पसंद थी, इसलिए हर संडे को खाने में मैं लौकी बनाया करती हूँ, ये परमपरा है, पर अब तो वो यहां है यह नहीं न, क्या मतलब, जब तक सदाशिवराव वास्तों में नहीं मजाते, ये परमपरा इसी तरह च परमपरा इस तरह मरना क्या होता है, हाई मामा, मानी मामा, हाई पेबी, हाई चलो अंदर जाओ, हलो मैम, चलो अंदर, मैम, मैम सरी आपके लिए आइस क्रिम लाए थे, क्यो रे, तो इस भुककर को हर संडे या क्यो लेकर राता है, क्या तुझे नहीं पता, ये फैमिली लं क्या मतब, तुम दोनो उसे क्या समझते हो, ये तेरे साथ, तेरे घर पर ही रहता है, और तो हर संडे या लेकर राता है, आखिर तुम दोनों के बिच में चल क्या राता है, हाँ, तुझे ही क्या लगता है, हाँ, तुझे ही क्या लगता है, हाँ, तुझे ही क्या लगता है इच अधर इस फ्रेंडली निचर इंफर ब्रिदर्ली इट माइट बिजस्यूमर्स इन अधर्स माइड बट इस प्रोब्लम फो इस लुटिंवर मैच फर मी और इंडिन मैंट्रिमोनियल साइब सो वन इसे बैग यू इमिन फर माइड प्लीज मैम बैग यू हमारे इंगली शिक्ति अच्छी नहीं है स्कूल में भी नहीं आती थी ब्लडी साइकोपैट फैमली किशोर क्या सोच रहे है कुछ नहीं सर सौल चाहिए तुम्हारी प्रोब्लम क्या है अरे मैं तो यह दे रहा हूँ अच्छा तुमने सौल्ड बोला इनकी बाते मेरी समझ में कभी नहीं आई नहीं मुझे नहीं चाहिए सर सागी जाँ सालड देना मुझे कुछ बात करनी है तुससे देखो एक मा होने के नाते मेरे कुछ फर्ज है जो मुझे पूरे करने है और बेटा होने के नाते तुम्हारा ये फर्ज है के तुम मेरी बात मानो तुम कब तक ऐसे अकेले रहना चाहते हो बेटा तुम्हे आने वाले दिलों में जल्दी ही शादी करनी होगी आपको शादी करनी होगी सर इस उम्र में मुझे है पौदे को पानी देना बिकार है सर कोई फाइदा नहीं आप शादी के लिए दबाव नहीं डाल सकती मा बलकि किसीरी माबाब को दबाव नहीं डालना चाहिए आपने मुझसे कभी पूछा कि बेटा तुझे मैं जन दू या नहीं दू मुझे बढ़ा करना ही एक मा होने के नाते आपका फर्स अब आपको कुछ करने की जुरूद नहीं अरे जब से पैदा हुएं तब से स्कूल, कॉलेज, शादी, नौकरी और बच्चे उसके बाद हमारे बच्चों कभी यही होगा स्कूल, कॉलेज, शादी, नौकरी और बच्चे ये सर ये ऐसा ही चलता रहेगा इसलिए मैं शादी नहीं करना चाता, और नहीं कभी करूँगा मेरी जिंदगी अब मेरी जिम्मेदारी है खुद की जिंदगी क्या संभालेगा, बाल तक तो नहीं बना बता और तुझे याद है, तु ये कहकर गया था, कि तो किसी भी तर है, अपना खयार खुद ही रखना सीख लेगा और तुझे हमारी जरुरत नहीं है, लेकिन क्या हुआ तेरी जिगे साफ सफाई करने के लिए हमें हपते में तीन बार वहाँ जाना पड़ता था और तुझे तो वाशिंग मशीन तक चलानी नहीं आती है, जब से तु पैदा हुआ है ना, तेरी सारी जिमेदारी हम लोगों के उपर ही तो है काफी उम्र हो गई है, तेरी शादी अब तक नहीं हुई कोई बात ने महन, आप से अपने काम मैं खुद करूँगा, लेकिन इसके लिए मैं शादी नहीं करूँगा ये तो तु पिछले 20 सालों से कह रहा है, तुझे हमारी मदद भी नहीं चाहिए, इसलिए ये सब जहल रहा है और हमने हार मान ली, क्योंकि तुझे इस सरे परिशान नहीं देख सकते हमें लगता है कि हमारा भाई इतनी सारी परिशानी आखिर जहलेगा कैसे इसलिए कहते हैं, शादी कर ले लेकिन अब नहीं होगा, हाँ, आपको शादी करनी ही होगी, बस हाँ, तू भी? क्यों नहीं भाईया, मैं भी आपकी शादी देखना चाहती हूँ, आपके बच्चों के साथ खेलेगा मौकर नहीं मिलेगा, क्या? बस करो, इसे अपने घर के परंपरा के हिसाब से करते हैं, वोटिंग होगी अब यहीं बाकिर है था पौर्टगीज है क्या? हिंदी है कौन सी जखे? अब सैम की तीन महीने के अंदर शादी होकर ही रहेगी जो नहीं चाहता हाथ उपर करे जो चाहता है शादी हो, वो हाथ उपर करे हो गया फैसला अब अगले तीन महीने में सैम की शादी हो जानी चाहिए चाहे कुछ भी कर लो लेकिर मैं शादी नहीं कर हुआ अब यह तु हिंदी था नहीं तो क्या पोचगीज? जीजस खाना नहीं छोड़ना चाहिए सर ओके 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 कमें कमें माँ हो तो चलागे आप क्या करेंगे उसने बाद भी इसकी नहीं चिंता मत करो मैं जानती हैं उसे कैसे समझाना है मैं सब कर लोंगी हाई, excuse me I am here to see my nephew Siddharth He is in there Okay, thank you so much C'est doux तो ठीको मुझे अपने साथ कबले कर जाओगे चल्दी ले चाओगे Hello Janani Hey Avantika Are you busy? No, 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 come in, come in मैं फाइल के बारे में जानना चाहती हूँ अप्रूफ हो गई क्या? सिद्धो की फाइल अब तक चेक नहीं हुई है तुम बुरा मत मानना लेकिन शायद अप्रूफ भी नहीं होगी तुम अकेली रहती हो तुमें स्मोकिंग की हाबिट है स्टेरी जॉब भी नहीं है यहाँ तक की बैंक बैलेंस भी नहीं है मैंने बताया था ना मैं अपनी पोयम्स पब्लिश करवाने की कोशिश कर रही हूँ उसके बाद कोई दिक्कत नहीं होगी अगर नहीं हुई तो वो मेरी बहन का बेटा है मेरा उस पर तो हक है ना उससे मुझे कोई कैसे अलग कर सकता है अवन दिका यह इंडिया नहीं है यहाँ माबाप के मरने के बाद बच्चों की जिम्मेदारी कवर्मेंट की होती है और तुम्हें अप्रूवल लेना ही होगा बहले ही उससे खून का रिष्टा क्यों न हो मैं कुछ नहीं कर सकती अडॉप्ट तुम्हें करके रहूंगी तुम्हारी मदद के बिना ही सही बैंक बैलेन्स होना चाहिए ना चल्दी हो जाएगा क्या यह तुम हो हाई इस मी लतिका कल रहा थ हमने फेस्बुक पर चाटिंग की थी मेरा फेस्बुक पर अकाउंट नहीं है यह चैट करने वाला मैं नहीं हूँ यह कोई और होगा मेरी फैमिली से नो नो वो आप ही थे आपने कहा था कि तीन महीने में आपकी शादी होने वाली है फिर मैंने आपको ब्लाशिंग वाला ही मोजी हे जा था आपको याद नहीं? ओ ओ ओ ओ ला दिखा ला दिखा मुझे शादी नहीं करनी लेकिन मैं हानी मून पर जा सकता हूँ तुम चाहो तो ये क्या कह रहे हो? जो तुमने सुना? गुरू हेल कोई बात नहीं? बाई दिखने इसको बच्तमिस इतनी अच्छी लड़की थी और इसने ऐसा किया इसे तो मैं अब इसे माड़ हो ज़़ो मेरी बॉस की बहने ऐसे मानने वाली नहीं थी कसंडरा की सारी इंडियन लड़किया उन्होंने बॉस के पास भेज दी 19, 20, 21, टूटल 21, 21 लड़किया भेजी थी इसके पास सारी, सारी लड़कियों को रिजेक्ट कर दिया है इसने हम तुस्से तंग आचुके हैं पता नहीं तू कर आएगा पॉन से टाइप की लड़की चाहिए तुझे जब तक इसकी बढ़ भात करें यूगी इसे निकले सुनता है के नहीं मैं तुस्से क्या रही हूँ अब पैंसी क्यों आरो अब आप ये बात करो इसे पैंसी क्यों कर रहा है अब मैंने क्या किया सर आज़ा माजी भी गई उन्होंने गलत किना हाँ सर 24 लड़किया और एक और थी 25 लड़किया लगता मेरा स्वेंवर करवा रहे है बिलकुल सर आप इतने हैंडसम दिखते हो लड़किया आप पर मरती है मतलब कि उनका परस्पेक्टिव है और आपके परस्पेक्टिव से तो इरिस्पेक्टिव हो जाएगा रहा है इसलिए परस्पेक्टिव तो सर माची आ रही है माँ यह क्या कर रही हूँ मा, मा छोड़ो इसे, लाओ मुझे दो, आप, आप बढ़ो तो मैं और क्या कर सकती हूँ आप पहले बैठ तू भी बैठ, आप बैठ जा बैठ ना हाँ, लो, बैठ गए तू भी बैठ तुने कहा था कि तुझे बड़ा करना मेरा फर्स था लेकिन तु मेरा बेठा है मुझे हर वक्त तेरी चिंता लगी रहती है तेरी बहने कब तक रहेंगी मा मेरे यकीन करो, मैं अपना ख्याल रख लूँगा तेरे बस का बिलकुल भी नहीं है मुझे पता है, क्योंकि मैं तेरी मा हूँ देख, हर चीज उम्र के रहते हो जानी चाहिए यहां तक कि वो क्या कहते हैं आजकल तुम्हारी वर्जन तु अभी भी वर्जन है बिटा मा जान देखे मा जीवन में मन की शान्ती ही सबसे बढ़का है और तन की शान्ती का क्या? बिना हेजिटेशन के अपनी खुद की मा से इतनी कॉन्फिडेंस से जूट कैसे बोल ले दे हो बॉस? इटेक्स गट्स पॉस क्या अपने मेरे निए एक किशोर क्या हुआ किशोर क्या हुआ कुछ नहीं मा जी वो क्या है की चीटी ने काट लिया बहुंछ सोर से कहा? प्रेस इस नॉट इंपोर्टन पेरीस इंपोर्टन तु देखना जरा दे किशोर दिखा ना? नए ने ने रहने दो ठीक हूँ विद्वान बहुत बुरा हुआ बिचारा अब क्या करेगा ये? देख सैम ये बस शादी ही नहीं जिन्दगी में इसके बहुत माइने है तुम लोगों के साथ में बहुत खुश रहती हूँ लेकिन जब अकेले में जाती हूँ तो मेरी मेरी आखों से आसु बहने लगते है तेरे पापा को याद करके सैम अकेले पन क्या होता है ये तुझे नहीं बता अकेले रहना भले तुझे अच्छा लगता हो लेकिन दीरे दीरे ये अकेले पन में बदल जाता है समझने की कोशिश कर तो क्या करेगा जब मैं मैं चले जाओंगी क्या ये सेह पाएगा अगर तु मेरे मरने से पहले शादी नहीं करेगा तब मैं इसी बात के साथ मरूंगी के तुझे अकेला है मा मा ऐसा मत बोलो मा मा क्या हुआ पोस? मेरी मा को मेरी बहुत चिंता है उसे डर है कि कहीं मैं अकेला नह रह जाओं और इसलिए वो मेरी शादी करना चाहती है जबकि मैं नहीं करना चाहता करेक्ट बोस हर आदमी जो डॉक्टर बढ़ना चाहता है जरूरी नहीं कि वो पढ़ाई करे मैं मा को खुश देखना चाहता हूँ लेकिन शादी नहीं करना चाहता उन्हें भी समझना चाहिए और जिद नहीं करनी चाहिए कुछ करमा पड़ेगा कुछ लोग हमारी जिन्दगी में अचानक से आ जाते है और जब उनके आने का एहसास होता है तो जिन्दगी बदल जाती है नहीं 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 प्लीज मता ना बांदा मैं घूच आउंगी प्लीज नहीं प्लीज डोंट लास्ट टाइम आप वो देखना चाहती थी मैं इसलिए आपको यहां बुलाया अब मेरे पास असके अलावा कोई चारा नहीं मैं ब्लीज लड़िया प्लीज लड़िया शाथ शाथ शारी शारी आप चाहते हैं कि मैं एक फेमिस आर्खिटेक्ट बनूँ इसलिए मुझे वो कोर्स जोइन करवाया लेकि पहले सैमिस्टर में ही मुझे बता चलिया कि मुझे इसमें कोई इंट्रेस्ट नहीं है मैं पास नहीं हो सकती बापा I'm sorry, बापा मैंने सुचया पको निसनी बन केने सेज्ट हैं कि मैं मार जाओ शाया उर्किटेक्स से बढ़कर मेरे लिए तुम हो तुम मरने जा रही ती, तुम मेरी जान हो I'm sorry, बापा देको, तुम्हारी मा का फोन है I'm sorry यह क्या कर रही थी तुम, इतनी जल्दी हार मान गई क्या है रे, कौन है बेतु मैं यह सब ड्रामा इसके यह कर रही थी कि आके जए कॉलेज छोड़कर ड्रामा कॉलेज जॉइन कर सकू और तुने बैंट बजा दी, चला ओके, ओके चला, ओके इसको एक्टिंग कोर्स की ज़रूरत नहीं है बोस अच्छी एक्टर बनेगी पहरे से ही एक्टरस है अलो सर, इसका ध्यान रढ़ना, कहीं फिर जना कूच जाए चलो चलते हैं सर किशोर, हाँ बोस उस लड़की से एक मस्त आइडिया मिल गया क्या बोस कहीं बैट कर कॉफी पीते हैं, चल चलते हैं ठीक है, चलते हैं लेकिन कसाना नहीं जाएंगे मैं यहां की लड़की से नहीं मिलना चाहता कहीं दूर ले चल कहीं दूर बोस मुझे एक जगा पता है वहां लेकर चलता हूँ, लेकिन आपको मेरी मदद करनी होगी बोस हमें एक लड़की फिक्स करनी पड़ेगी वो मेरी गर्ल्फरेंट बनने का नाटक करेगी और मेरी फैमिली को इंप्रेस करेगी मैं वहां के एक वेटरस को जानता हूँ, सर बहुत सुन्दर है वो फिर तो मेरी फैमिली शादी का मोरत फिक्स करके ही मानेगी मैं वहां महिने में तीन बार जाता हूँ सिर्फ उसे जी भग के निहार में के लिए, सर मुझे पुरा कॉन्फिडेंस है आप उसे पता ही लोगे शादी के कुछ दिनों पहले ने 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 शादी के ही दिन अपना प्लाइन पहले से सेट होगा वो लड़की एक लेटर लिखेगी कि मुझे ही शादी नहीं करनी और फिर वो कराव हो जाएगी हाँ बिल्कुल सर अब मेरी उसे शादी करवा दो और उसके गयाब होने के बाद मैं सबके सामने देवदास बनने का ऐसा नाटर करूँगा कि मेरी फैमली दुवारा शादी करने के लिए नहीं कही मुझे आपका स्टाइल पसंद आया मैं भी अप सिंगम बनना चाहता हूं सर दान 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 आए हाँ सर हाँ सर सर पहले काम पर लग गए वान ऐस्प्रेसो डिस्पोजबल क्लास में नो कॉफे शुद आगे यू सम्थिं यल्स हाँ किशोर बॉस किशोर मुझे यहां क्योला है मुझे कॉफे चाहिए चाहिए थी यूवना सिट नो आई विल सिट औ के फ्रण तो यहां पर अकसर आते आपको तो पता है न a यह कॉफी नहीं मिलती तुम इंडियान हो क्या ए घुजोर तुम इंडियान हो तो प्रप्लम क्या है इंडियन लडकी फर्स Tाइम देखिये क्या तुमारा नाम क्या है अवंतिका अवंतिका बहादी प्यारा नाम है अगर तुम बुरा न मानो तो क्या में एक प्रस्ताव रख सकता हूं? प्रस्ताव? प्रपोजर्ण? रखू रखू सर रखू रखो सर रखो सर रखो सर जो मांगोगी वो मिलेगा सिर्फ दो आफ़ते के लिए मेरी प्रेमिका आवना हूँ Excuse me? Ah, मुझे गलत मत समझो, मैं उस तरह का नहीं हूँ बताना किशोर Yes ma'am, he's a perfect gentleman In fact, he's a cold-blooded virgin हम कहीं और चले, खुल कर बात करते है Boss So, let me get this straight दो हफ़तों के लिए आपकी गोल्फरिंड की आटिंग करनी पड़ेगी आपकी फैमिली को इंप्रेस करना होगा और शादी के दिन ही भाग जाना होगा यह गलत नहीं है गलत नहीं है, सही है मैं घर में भी किसी बाहर वाले को नहीं आने देता अगर किसी को भूक लगे तो जरूरी नहीं कि वो खाना बना है पर इससे तुम्हें क्या मतलब तुम अपने काम की बात करो तुम पता तुम्हें क्या चाहिए बाइदर वे, वाड़ यू थिंक आएम अहुका अगर हुकर चाहिए होती हो तुम्हारे पास नहीं आता ओके अगर मैं हां कहूं तो मुझे क्या मिलेगा तुम्हीं बोल दो दो हाफ़ते मतलब 14 दिन और रोज की दो घंडे 128 इंटो 5000 यूरोस पर आवर 140,000 यूरोस क्या कहा एक करोड़ 25 लाख रुपए सर इतने पैसे मुझे दे दो ऑपरेशन करवा के मैं लड़की बन जाओंगा आल पूट सम रड़ हीर ऑलसो फो यू पूरे 15,000 यूरो दूँगा अगर ठीक लगे तो बता दे न नहीं तो किशोर तुम्हें घर छोड़तेगा 30,000 यूरोस मन्जूर नहीं तो मैं खुद चली जाओंगी किशोर की जरूरत नहीं है मुझे 20,000 25,000 फाइनल ड्रॉप कर दूँ मैं मैं ये चर देती हो लाओ पता नहीं ली कहा रखी है एक अच्छी खबर सुनानी है दो साल से मैं एक लड़की को प्यार करता हूँ तुने अब तक ये बताया क्यों नहीं अब ज़रूर इसे बताया होगा तुने की नहीं बताया क्या भाईया आपने मुझे भी नहीं बताया ना मैं तुझे क्यों बताता, तु भी तो मेरे खिलाफ थी, मैंने इसलिए आज तक नहीं बताया, क्योंकि तुम शादी के लिए जित करते, और हम दोनों को थोड़ा वक्त चाहिए थे, लेकिन अब बता रहा हूं, इसका मतलब, ए, दो साल तक बताया क्यों नहीं, लड़की है या फिर वो किशो उड़ना अचके कारति करता, पदाज्टि ये जुखते का दे चाहिए, आज़ भी हारा थे, उ साफ समय करना जां वेए शाजी में, बता हुआ भैच्छा वाव कि आचए तिऔ भार बाह्त कर डेलांच के याव झाल सब्सक्रांक ह।ुटिज्ज में डाइटों था वाईटफर के कि दूल davon कि अव प्यक्ष मेणल मैं मद्नि आप बंपिनि में तरी अटन ने करें प्रेकर्ट निए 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 प्रेकर्ट वार्ट अश्यूंग अश्यूग वेट डिए मिनिट Sam कहा था था ता आपका नम Sam नहीं Samashivara है हुँँँँँद्ट जब मैं पाद हुआ तब Samashiva नाम बहुत चलन मेठा अब इसे पड़ और साइन करो सॉरी Samashiva Rao जी एक मिनिट फर्स्ट मीटिंग में फैमली ने रिजेक्ट कर दिया तो पैसे नहीं देंगे वाट नॉंसेंस एहसान मानो के मैं उनसे मिल रही हूँ प्लैन आपका है आपने मुझे सिलेक किया है अगर यह प्लैन पेल हो तो मेरी जमेदादी नहीं है आपकी फैमली से मिलने से पहले मुझे 40% Non-Refundable Advance चाहिए दो हफ्तों में प्लैन काम करे या ना करे मुझे बाकी के पैसे दे देना, ओके? ठीक, मैं पहले Advance दूँँगा अगर तुम Reject हो गई तो बचावा 60% मैं नहीं दूँगा अगर ये शर्त मज़ूर है तो बोलो नहीं तो हमारा ये सौधा Cancel Cancel? Bargaining discussion नहीं हो पाएगी क्याएगी ये थोड़े से Old Indian Man है 1928 बैच के हो? हाँ ये 1928 बैच वालों के हिंदी तो बहुत प्यारी होती है न? खाट प्यारी होती है? मुझे तेन लोगों के हिंदी डरावनी लगती है तो मैं ट्रेडिशनल कपड़े पहनने होंगे मेरी फैमिली थोड़ी क्या बोलते हो? कंजर्विटिव टाइप क्यूं? आप खाना खाने के लिए धोती पहनते हो अगर मैं आपके बताए कपड़े पहनने लगी तो सबको लगेगा कि मैं ड्रामा कर रहे हूँ आपकी फैमिली को कैसे इंप्रेस करना है मुझ पर छोड़ दो मैं देख लूँगी ठीक है, तुमारी मर्जी एक मिनट शीज कॉलिंग बाई साम्भू आपको बाहर वड़ करना पड़ेगा क्या देख रहे हो भर ... मैं भर... मैं... यउ लाइक में लो अह वेरी मुच य लाइक यू है मिली सेट नही होगी तो मैं इस बार में दख़ों हुम शुचेंगी सोचना صफ रूर सोचना आउट आउस में बेट करना था, अंधर क्यों आगई अच्छी लिग रही है यो, हमेशा अच्छी लगती हूँ मैं इस इस जस्ट मी मेकिंग शॉर, यूर फैमली लाइक्स नहीं बालों को कलर करके सही किया है, अच्छा है I'm glad you liked it, इसका बिल में तुम्हें भीज तूँगी मैं क्यों बरूँगा? फिर से लाल करवालू ठीक है, बर दूँगा ड्रेस कैसी है? क्या बोलते हूँ? क्लासी ग्रेट, इसके भी पैसे आपको देने है, ओके? सर, डील कैंसिल हो गई ना? लेकिन क्यों? डील हो क्या है क्या? हाँ तुम्हें मेरे बारे में कुछ चीज़ जाननी होगी नहीं तो काम बिगड़ जाएगा मुझे रफीस आपके गाने पसंद है क्रिकेट में सच्चिन से जादा मुझे द्रवड पसंद है वाट? सच्चिन से जादा ड्रवड पसंद है? तुमसे तुम्हें कभी शादी न करो मुझे बीटल्स भी पसंद है बीटल्स? अफकोस, आपके जमाने का फेमस बैंड है अच्छा, आप पर्फ्यूम मना दे है ना फेवरिट फ्रेग्रेंस कौन सी है? अगर साच कहूं तो चंदन की और एमेजॉन में मिलने वाला वो एक अगर आपसे कोई ये सवाल करे तो बहुत रुमैंटिकली बोला मेरी फ्रेग्रेंस आपको पसंद है समझे? इंटेलिजन्च हो वो तो मैं हूँ अब आप मेरे बारे में जान लीजी इसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्यो? मेरी फैमिली तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानती अगर वो कुछ पूचेंगे जो मन में आएका बता दूँ तुम बस हाँ हाँ बोलते रहना समझे? जो हुकूम मेरे आखा तुम्हारे बोला भी तुम्हारे बता होनी चाहिए बस बाकी दहीं दूद सहम आओ बेटा, आओ आओ ना आओ दिगा, यह मेरी एक मिनिट, मैं बताती हूँ आप संगीता जी हैं? आप फैमिली बिस्निस का फाइनाशल दिपार्टमेंट देखती हैं? आप हैं संगीता जी के अस्पेंट और आप है श्वेता ने ने आप है स्वर्णा और आप है स्वर्णा जी के हस्पेंट And you must be Sam's darling sister Shweta और आप है Shweta के हस्वेट आओ अंदर आओ इंट्रोड़क्शन तो अच्छा था पर ये सब कैसे जानते हो तुम सामा शिवराओ जी आज की जनरेशन के पास Facebook नाम की चीज है जिसमें लोगों के बारे में हम सर्च कर सकते हैं बहुत स्मार्ट है ना सच में मुझे नहीं लगा था सैम का ऐसी लड़की मिनेगी अवंतिका याव अवंतिका मा मा क्या? अब आच यो मदर? आई यो किदिंग में? आप इतनी यंग लग रही हो मुझे लगा आप फैमिली फ्रेंड है कोई बात नहीं बिटा कभी कभी लोगों को लगता है कि मैं इसकी बड़ी बेह हूँ आउटी ऐसा नहीं है बल्कि सैम आपका बड़ा भाई लगता है ये पहली बार गहर आई है इसे साड़ी तो देनी ही पड़ेगी है न? ये मुझे ऐसे भी अच्छी लगी तो फिर फाल तो ड्रामा करने की क्या ज़र्ण बैस भाई इसे शादी कर ले और कुछ नहीं अच्छा है मैंने ट्रडिशनल कपड़े नहीं पहने तुम क्या करती हो बेटी? आउटी मैं वैसे तो वेटरिस का काम करती हूँ अपनी फर्स बुक पब्लिश करवाने की कोशिश कर रहे हूँ कवीता लिखती है न इतनी एश डिफरिंस के बाद में दोनों के जोड़ी कितनी अच्छी लग रही है चलो भाई की पसंत सदर गई तुमारे घरवालों को तो पता है ना तुम दोनों के बारे में मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि तुम दोनों के बीच उम्र का काफी गैप है मेरे ममी पापा इंलिया में रहते हैं मैंने लगबग आट नाव सालों से उनसे बात नहीं की तो उन्हें कोई परिशानी तो नहीं होगी ऐसा नहीं है उनके लिए तुम्हें एक परिशानी हूँ इसलिए जब मैं आपकी फैमली को देखती हूँ तो इसलिए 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 एक बात बता हूँ पहले मुझे एक कंफ्यूशन था सांग को लेकर लेकिन ऐसा खाना खाकर लग रहा है कि अब तुम्हें ऐसी से शादी करूँगी तुम यहां कभी भी आ सकती हो बेटा जब भी तुम्हारा दिल करे मुझे शक है क्या यह तुम्हारे लिए सही होगा या नहीं मुझे लगता है इस बारे में इससे बात कनी चाहिए थांक यू अंटी मुझे यहां आकर बहुत अच्छा लगा आप सब लोग बहुत स्वीट हो आप सब लोग बहुत स्वीट हो आप सच अ लवली टाइम सो शादी का मोरत निकलवाने की सोच रहे होंगा गुट बाइदवए टू आवर टेन मिनिट हो गय है तो थर्ड आवर का चार्ज लगेगा कितनी अची थी थी क्यों? कसी लेगी सबको? बहुत अची दो हफ्तों में वो इंडिया जाने वाली है छे मैने तक वापस नी आएगी तो इसका मतलब समझे तॉम दो हो इच्छा निक्रने वाले को सामू अरे तुमने ऐसे कपड़े को पाने? क्या हुआ? क्या प्रॉब्लम है? तुम्हारी चेस बोट वाली शट ठीक है? मुझे कोई दिकत नहीं है तुम अच्छी लग रही हो लेकिन मा तुमसे मिलना चाहती है पता नहीं क्यों क्रेडिट कार्ट दो मा, क्या बात है? आओ तुम्हारी हाई भाईया हाई हाई आटी अजी नमस्कार यह क्यों? तुम्हें शादी में एक कुछ पारंपरिक पहनना होगा ना इससे लिए शादी के लिए ट्रडिशनल कपड़े हाँ? हाँ? तो तु क्या सूट पहनने वाला है? हाँ? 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 हाईये स्लीव्स कितनी रखो में यहां तक? हाँ? ने नी थोड़ा थोड़ी से लंबी रखे थोड़ी से लंबी रखे श्वाणा वो एक दरजी है उसे पढ़े गर रहा है घर में है क्या? ने ने कहीं और से आ रहे हैं किशोर तुम ही हो ना? हाँ सर बॉस के मामा बड़े अजीब दिखाई दे रहे है आयम किशोर मैं सैम सर का पीए हूँ पीए हो या सीए हो मुझे क्या फर्क पड़ता है यह समान को उठाएगा सर? क्या आप पता सर? आपका ही तामान सर्थ मुझे उठाना पड़ेगा यह समेल कैसी है? मस्त है ना? गुलाद की सुगंद है? काफी तेज है लोग दूर से ही पहचान जाते हैं इसे मत लगाओ मेरे बॉस की नाख कुट्टे से भी तेज है सुमके देखो न अच्छी यह क्या है? कार फ्रेशनर है इसकी बहुत जरूरत है भी कितनी गंदी बद्बू है छे छे घर के बने इत्र का कोई जवाब नहीं वैसे सैम का धंदा कैसा चल रहा है यहाँ पर मक्षियां तो नहीं मार रहा है आप सैम की धंदे में क्यों घुस रहे हैं? क्या खा? सैम ने तुझे बताए नहीं? नहीं इत्र बनाने में मैं अपने गाओं में वर्ड फेमस हूँ उसके सूंगने की ताकत उसे अपनी मां से मिली है पर्फ्यूम बनाने में मेरे बॉस का जवाब नहीं है हाँ हाँ मेरे सामने तेरा बॉस चीनी कमचाय है पता है तेरे आज के इन वेहूदा पर्फ्यूम की वज़े सही हमारा धंदा एकदम ठपड चुका है ऐसी क्या खास बात है इनमें एक घंटे भी ये माल नहीं ठिकता और डिंगें बहुत बड़ी-बड़ी हांकते हैं ये रहा असली परफ्यूम थोड़ा सा लगाओ किलोमीटर तक महकते रहो तुम्हारे बॉस को तो अभी सुम्र में रिटार्मेंट ले लेनी चाहिए अब शादी करने से कोई फाइदा नहीं सुना जितना बुरान होता होतना महंगा होता है अब तेरी उम्र मैदान में खेलने की नहीं बलकि दर्शक बनकर देखने की है ये लड़की कौन है इसका नाम अवंतिका है ये सैम की मंगेतर है तुम तो बहुत खूब सूरत हो शादी करने के लिए यहीं मिला था तुम्हारी कास्ट, ब्रॉडकास्ट, बाबा अलम के समाने के आदमी आज भी कास्ट मटके हुए हो तुमने तो अभी जमानी में कदम रखा है ये बताओ क्या सच में तुम्हें इस से प्यार है सर, सर, आप जो कहना चाहते हैं मुझे बताइए बोलिए सर, आई विल ट्रांसलेट आपको इनका एक चाहिए समझ गया, समझ गया मुझे फाकर आए, तुम अब भी जमीन से जुड़े हो आप चाहिए, आप दाराओं से आप घबराइए, मत सर, तुम मेरी सच ये, तुम ओ, तुम कहा लेका चाहिए आप इसे खुली हवा की जरुब रहता है, मैं पर सब भी लेकर आते हूँ चलिए मा यहाँ पर कुछ तो गड़ बढ़ है एक तो जंगल में आग, उपर से आस्तीर में सांप कैसी बातें कर रहा है, इस गर में सांप कहां से आ गया अपना चहरा आइने में देखो, समझ जाओगे एक बात बताओ, अभी वो लड़की तो तीस की भी नहीं है फिर वो सेम से शादी क्यों कर रही है लगता है माल देखकर फिसल गई बकवास बंकर, वो ऐसी वैसी लड़की नहीं है यह क्या, जाकर जल्दी तयार हो जा, बहुत काम पड़े है स्वालना, बच्चे कहां है बज़ा आएगा इस गर में शिर्वान तो काफी स्टाइलिश है बैग उठाओ यह स्टाइलिश था अगर यह स्टाइलिश था तो फिर बकवास किसे कहते है मैंने आपको कही देखा है कहां देखा है इस काउंटर का मैंने पूरे सत्रा साल इंतजार किया है सेवेंटीन लॉंग गियर्स आखिर वो शादी के लिए मान गया बहुत अच्छे पाट है ठंड़क हुई है, सचे किशोर, बोस हमारे प्लाइम के अनुसारी सब कुछ हो रहा है ना सब वैसे ही हो रहा है, बोस आसमन थोड़ा ज़्यादा ही, नीला लग रहा है उस डिलिवरी वाले का क्या हुआ? अन टाइम है कोई रुकावट तो नहीं? नहीं, कोई रुकावट नहीं बोस इस लुक में आप आज बहुत या अच्छे लग रहे हैं, बोस ये तू रख, मुझा ने चाहिए बेटा, ये चश्मा अधार दो ये हमारी प्रथा में नहीं है, बेटा मंत्र? ठीक है, आप चालो रखिए नहीं, करता है इताले जो रही हो रहा है 5 minuts only mai हाँ ठेक कहा हो तो अब तक पोचे क्यो नहीं अरे क्या हो रहा है मैं अरखती हुआ भात में फोन करती है क्या हुआ क्या बात है संगीद है दिदी यहा हो रहा तो भेया को देखो यकिन नहीं हो रहा ना कि भाया की शादी हो रही है आज कितने अच्छे लग रहे हैं ना सहिका तुम ने कहें मेरी नज़र रगज़ा है अच्छा लग रहा है ए हमने इसकी फेस्बूक पे प्रोफाइल बनाएंगी ना उस पर ये वाला फोटो डाल लिए हाह recording, भाय डाओ, भायará वे अंच्छा, जा लग वो acred lah खाड़ चाहँ या ना था लुटा लगे या अफ़े ले ना यहाहँ आर देखो कि यहाँ है कि अंप। comprehensive to picture और रहर को यहाँ आंपॉस? पिर कपर से आत्चाहँ ना but I would have married you we had such a great night remember I didn't want you to marry me you can do that with me I dignity you I love you we are such a when I love you you say you will never marry इतनी टेर क्यों करती आने में कब से तुम्हारा इंतिजार कर रहे हैं आपर सॉरी सर, लूज मोशन्स सब कुछ याद है ना बिल्कुल सर, बोलो जरा साम शिव राओ के लिए लेटर आये, एमर्जन्सी है अरे भाई, कौन हो तुम, कौन हो बोल, बोल, फिर से बोल साम शिव राओ के लिए लेटर आये, एमर्जन्सी है अरे ये तो मेरे बॉस है, आजुरी की शादी है सर, आपके लिए कूरियर आया है, सर देखे सर, चल तो निकल ले यहां से बॉस, इस वक्त आया, मतलब कुछ अर्जेंट ही होगा मुझे तो जल्दी पता नहीं, किसने भेजा है बॉस चलिए, ज़रा खोल कर देखते हैं बॉस, किसका है बॉस अवन्तिका अवन्तिका है, शादी से पहले लॉव लेटर वाट अर्ण रोम्याटिक थार बॉस, मैं बहुत एक्साइटट हो रहा हूं से अगर लव लेटर है तो सब को सुनाएं बढ़कर सब को सुनाएं बॉस मेरे प्रिएटम अधि मैं तुम से मैं तुम से आगे मैं तुम से शादी नहीं कर सकती मेरा उदेश ने तुम्हारे परिवार के सामने तुम्हारे इंसेर्ट करना था यह भी निखा है सर वो मेरे किसमत पर अजरी कैसा जटका है सर इंपरेशन मैं आकर तुम मर जाओ यही आशा करती हूँ भगवान अवर्थिका अवर्थिका मैंडम वेर आयू रोगे सर और सोड़ सो रोगे अवर्थिका को पहिए च्या करती है अब बहुस नशारी कोट करेगा बहुस पच्चिकों का पहाड तूट पड़ा है बना करना था तु पहले बना कर देती है यह भगवान अवर्थिका मैंने तुम से प्यार किया प्यार करना कोई गुणा है क्या मेरा प्यार से भरोसा उट गया आपने कोई गुणा नहीं किया मैं किसे में भरोसा नहीं कर सकता कभी मत करना बोस मैं अबेशा कहता था शादी नहीं करूगा इस लाइन को बहुत जहां जोर से बोलिये फिर से अब देखिये क्या हो गया यह तो घोर अन्या है बॉस उसमें मेरे बॉस को दोका दिया है यकीन करना थोड़ा मुश्किल है वैसे कहानी फिल्मी होने वाली थी पर यहां गडबड की गंध तो जरूर है बस करिये बॉस यहां सब चाहते कि मैं खूल क्या सूरू हूँ मुझे प्रेम की जाल में आइ मिन मेरे बॉस को प्रेम की जाल में फसाया आवन तिकाने यह बगवार यह कि देखने से पहले मैं मन जाए यह उपर वाले यह क्या दिया तुझे जाए अब इन फ़र फूल तक कोई बतलब नहीं है जिननकी में बन पाइव किये तुने क्या है उचयता टार वसना तुझे मार सब तुझे वार्ये क्यों बार कि आ ढूँझे क्यों वारे मुझे जो पाहिए आई सभीना रोको रिजे प्रिज गो अहद में चाहिए देजे का थाल ने काई माँ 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 सब्सक्राइब माँ, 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 यह सब तुम्हारी मजे से हुआ है, तुम्हारी मजे से के यह सब तुम्हारी माँ, मैं भी जब आ पर आपकोशा है कि यह सादमा, मैं हमें जाते बची है पर इस सदमे की वज़े से उन्हें साइपोस्यमाणिक अटाख यह कैसे बीमारी है? यह बीमारी थोड़ी सी सीरियस है कि यह भी सतने है? हाँ हाँ चली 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 मा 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 अवांतिका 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 है अवांतिका मैं अवांतिका भी यह सब तरमारी वजे से हुआ अगर मा को जिन्दा देखना देखना तो अवांतिका को लिकराओ मुझे कुछ नहीं पता आस्मान से पातार से कहीं से भी डून करना उसे लिकिन लेकर आओ मचे मा को सही सला मत देखना है और कुछ नहीं जाओ और उसे लेकर आओ उसे बिना लिया मत आना हाई अरजिंटली क्यों बुलाया और तुम्हारी शादी कैसे रही माँ हास्पिटल में है ओनो इशी ओके मुझे तुम्हारी है रप चाहिए हाँ बोलो क्या करना है वो बार बार तुम्हारा ही नाम ले रही है मेरे पास एक नया प्लान है हम इस प्लान का दूसरा एक्रिमेंट बरा लें तुम्हारी माँ में है और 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 तुम्हारी माँ में नहीं है बस साइको सोमाटिक अटैक है मैं ये सब मा की भलाई के लिए कर रहा हूँ अब मुझसे ये सब नहीं होगा अवंतिका अवंतिका बात सुनो अरे सुनो तो ये धोती भी मैं तुम्हें पैसे दूंगा तुम्हें प्रॉब्लम क्या है क्या तुम्हें डर की कहीं तुम्हें मुझसे प्यार न हो जाए इस बात का डड़ तुम्हें है मुझे नहीं इस उम्रों में ये बाते शोभानी देती अच्छा वैसे भी तुम मेरे टाइप की हो भी नहीं सच में मैं तुम्हेरे टाइप की नहीं हूँ बोलो बोलो मुझे वो हरी-भरी लड़कियां पसंद है और मैं हरी-भरी नहीं हूँ न? मुझे के बता? तुम बैसे दिखती थोड़ी हो तो जाओ, अपने लिए कोई हरी-भरी धून लो, जाओ टैक्सी अवंतिका, सुनो तो मैं तुमे ज़्यादा पैसा दूँगा अब आप समझ गाए? मैं पूता कुवारा क्यो? इसलिए है हाई हे अवंतिका, कम कम कम, कुम्राचिलेशन्स सॉरी, मैं तुम्हारी शादी में नहीं आपाई, बेठा न? ये क्या? तुम्हारी शादी के अंगूठी का है? वो शादी कैंसल हो गई क्यांसल हो गई? मैंने सुचा था, शादी के बाद तुम्हारी अडॉप्शन फाइल आसानी से अप्रूव हो जाएगी इसलिए इंस्पेक्शन आफिसर सा तुम्हारी अपॉंट्मेंट भी फिक्स कर दी है तुमने ऐसा क्यों किया वन दिखा? पर प्रॉब्लम क्या है? मुझे बैंक बैलनस दिखाने को कहा था ना? कल ही मेरे अकाउंट में 25,000 यूरो क्रडिट हुए है मेरे पास अब टोटल 37,000 यूरो है इतना तो काफी होना चाहिए ना? नहीं इतना काफी नहीं है ना तो तुम्हारी शादी हुई है ना जॉब गारंटी है कम से कम 75,000 यूरो की जरृत होगी मुझे परले इंस्पेक्शन ओफिसर से अपॉइन्मेंट कैंसल करनी होगी नो, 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 यू गॉट में रॉंग कैंसल मतलब, पूरी तरह कैंसल नहीं हुई मतलब? आक्चली, शादी के दिन ही साम की मॉम को अटैक आ गया था वो अभी हॉस्पिटल में है वो लोग तो चाहते थे कि शादी हो जाए पर मैंने कहा कि उनके आशिरवात के बिना में शादी नहीं करूँगी इसलिए मैंने सोचा क्यों ना मां के ठीक हो जाने के बाद शादी कर ले इन फैक्ट मैं अल्रड़ी साम के घर में शिफ्ट हो चुकी हूँ प्रैक्टिकली मैं शादी शुदा हूँ आप ये बात इंस्पेक्शन ओफिसर को बता सकती है असल बात तो यही है शौना आपसलूटली ठीक है मैं बात आगे बढ़ादी हूँ यह मैं तुम्हारे नहीं करें आंटे के लिए करें बताओ तुम्हार नाया प्लान क्या है और कांट्रैक्ट शाहिए शुक्रिया तुम देवी हो मैंने तुमसे जो पैसे बढ़ाने की बात की थी न पर मैं तुम्हें पहले जितने ही पैसे दो माँ चलेगा न यू आर अन्बिलीवबर तुम्हारी माँ हॉस्पिटल में है और तुम यहां बार्गेनिंग कर रहे हूँ हाओ किन यू बी सो हार्टलिस ओहो दया की देवी और यू आज़ी किसमत मेरा साथ दे रही है उसके बाद मार कुछी दिनों में डिस्चाज हो जाएंगी एक बार वो ठीक हो जoureं फिर तुम्हें घर के, सारे मेंबर्स के दिल में एक एक करके, तुम्हारे लिए नफरत पैदा करनी होगी, तुम्हें उनकी जिंदगी नर्ग से भी पत्तर बनानी होगी, उन्हें ये कहने पर मजबूर करना होगा, कि सैम अगर तुम्हें अवंतिका चाहिए, तो तुम्हें हम सब को भूलना होगा फिर मैं काऊंगा मेरा परिवार ही मेरी दुनिया है और मैं अपने परिवार के लिए अपने प्यार की कुरबानी दे दूँगा फिर मेरे प्लान की हैपी एंडिंग हो जाएगी कैसा लगा एकदम वहिया तुम्हें पता है मेरे पास न एक बड़ी आइडिया है इस बार हम तुम्हारा घर छोड़ कर कहीं और रहेंगे एक्स्ट्रा बेडरूम ले लेंगे और हां रेंट मैं नहीं दूँगे पर क्यो हमारा अलग रहने का आइडिया इन्हें पसंद नहीं आएगा इन्हें अनकम्फटबल फील होगा इट बिल्ड प्रेशर जल्दी मुझसे नफरत करने लगेंगे क्या कह रही हूँ ऐसा नहीं हो सकता अपने घर में बारी लोगों का आना पसंद नहीं करता सिवाए उनके तो सुबह होते ही वापस घर चली जाती है मेरे पास नहीं रहती तुम्हारा ये साथ रहने का आइडिया बिल्कुल पक्वास है ओके सामू बेड़ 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 ओके फाइन है चलो हास्पिरल चलते है मा आंटी अवन्तिका मैं यहीं हूँ मा अवन्तिका को पसंद करने लगी मुझे नहीं पता अवन्तिका को घर लाना ठीक रहेगा या नहीं रहेगा धीरे धीरे कहीं मैं इस दलतल में धस्ता तो नहीं चा रहा हूँ मुझे अब कुछ पीने की जरूत है अब आपने काम की बात की है सर वैसे भी पीने के लिए वज़े की जरूरत नहीं होती लेकिन दो चार पैक से आपका दिमाग हलका नहीं होने वाला फिर सीट बेल्ट लगाईए अब मिलेंगे हम लैला से मेरे पिछवाडे आग लगी है और तु मुझे यहां लेकर आज़े अरे बस एक बार तो आईए ना आपकी आग बुझ जाएगी देखिए देखिए सरा तू जा और जाकर उनकी सब भरता ट्यम कर आप यहां पर बैठिए बैठ जाएगे दू का जा रहा है बस एक निट में मैं अभी आता हूँ आप बैठे रिखिए देखिए आना हाँ हाई हलो साम किछोर यह साम का बरता हो कुछ बदल देखिए अवंतिका होस्पिटल आई थी भाईया उसे लेकर आए थे मा को होश आ गया है उन्होंने उसे बात भी की क्या क्या बात है सुने कर चैन मिला यह तो बहुत अच्छी ख़बर है वैसे सैम अवंतिका को वापस ले आए यह तो ठीक है पर यह बात बनी कैसे यह जाना जरूरी नहीं है मामा वो वापस आगए यह बहुत है पता नहीं क्यों मुझे शक हो रहा है हो सकता है वो सिर्फ दीदी को देखने आई हो हमें नहीं पता उसने सैम को माफ किया भी या नहीं अब जिसने उसे धोखा दिया अगर उसने उसे माफ कर दिया तो कुछ भी हो सकता है दाल में कुछ तो काला है कहीं पूरी दाली ही तो काली नहीं इस वक्त दीदी का फोन हलो मैडम हे किशोर कहो लुपलब सैम से बात कराओ मेरी मैं उन्हें लेकर आता हो न लेज़ दिया लेज़ और शक शिट लोकेशन भी थी सार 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 विदी का फोन आया था उसने मुझे भी कॉल किया था पर मैंने कट दिए मैंने उठा लिया सर और गलती से मैंने यहां की लोकेशन उनको बेज़ती सर क्या सर एक नंबर का गड़ा हूं तो मैं हूं सर आप देनी हैं माफ कर दीजी हमें जाने दीजे यह जो अला मुखी अपने लुकने वाली सर जिन आप रुगोगी होतना ठुगोगे अरे रुगचा मेरी माँ वहागो सर वहागो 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 चला है यहाँ सोच कर दूने जीपेश लोकेशन में पर रहाए रुको सोनना दीदी आप मैंने तो देखा ही यहाँ पून क्यों नहीं उठाया मेरा बता तो मैं आपको कॉल करने ही वाला था चली यह रेस्टोल अरे तुम आया यहाँ यहाँ यहां पर है रेस्टोल नीचा चलो अरे बापरे यह यह लोग यहां पिक के लिए नहीं लेक के लिए आ हैं चिर उकेष स्वांड दोित अम्यार्म स्तुकष आ करें तुम से दोग हम तुम दोगा मेख उट तुम इसकते डिया, चिर दे नहीं मैं काम भर्बुर्णन इस मठीश ही इसब मर्दे स drauf किशोर किशोर कॉची हैから कुछ लड़की तौम चाहते हैं यह बता दीजिए वो अली वो अली उसे मैं प्यार करता हूँ मेरे डाइप की है यह सब क्या चल रहा है वो हम उसे समझाने आए थे कि वो यह सब छोड़कर हमारे परिवाल का हिस्सा बने मुझे कुछ समझ मेन चाहरए लुस्imyindra में जा रही है मोई कर रहा है यह वह तूससे बहुत करने आए थिक्ल बाहे प्ढूर कर्री तो टाल मेरे साथ च् borrowed मेरे साथ च lot मेरे साथ किर्ण केमण धंवाल आञे मामा जीérer Bene यह उपर वाले बीटीफुल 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 अचा अरे कहा है यह सर वाँ तेट स्मेल इक्टर गुलाब काईप यह यह लाइक है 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 वाँ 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 सच-सच बताओ अवंतिकार नी तुमे माफ किया वो शादिक ले तेया है पता नहीं सोडना मैंने उससे पूचा नहीं मैं बस मा के खराने के इंतजार कर रहूं मा मा के खर ले जाओ चलिए मा आराम से तुमने हमारी बहुत मदद की है हमें बड़े खुशी है के तुमने सेम को एक और मोका दिया कोई बात नहीं मेरी जब भी जरूत पड़ेगी मैं आजाओंगी इतना ओर अटिंग करने के जरूत नहीं मेरी मा की तबेद खराब है तुमारी मा के नहीं चिल आम जस्वर्मिंग अप हे स्वर्णा मुझे स्वर्णा पर भरोसा नहीं है साम को एक और चांस देने से पहले मुझे इस पर 24-7 नजार रखनी होगी तो कल से मैं इसके घर में शिप्ट हो रही हूँ चले का नहीं मुझे ज़िए को मान कैसे कहीं शादी से पहले एक साथ रहना हमारी संस्कृति नहीं है मुझे पंद रखो पेस्बुक ने हमें तुमारी सारी संस्कृति के बारा पता किया है वो सारी फोटोस फेक थी उन पर यकिन बत गोरा स्वर्णा हाँ हाँ तुम्हें मैं पाद में देखूँगा हाँ हाँ सब्सक्राइब मैं मैं अवंतिका यहां आचुकी है उन दोनों को कुछ वक्ता के ले रहने दो लेकिन आपकी बात समझ में नहीं मैडम बेवकूफ इसका मतलब क्या कहते हैं उसे प्राइवसी प्राइवसी चाहिए उन्हें ओ प्राइवसी मैं आउट हाउस में शिफ्ट जाओंगा फुल प्राइवसी मिलेगी क्या बख्वास कर रहा है प्राइवसी किशोर यही रहेगा और सुर अपना सामान उटा और सारा का सारा अंदर रख ओके सर मुझे सेक्यरिटी चाहिए ओके सर आइवल प्रवाइड सेक्यरिटी किशोर आथ से हमारे साथ रहेगा बच्चों के कामरों में ठीका यहा भी किन प्रवाई प्रौ। यहा रहला प्रौद सेक्यास में अंब जड़ा फ्रवर यहा Chambers फ्रवर ंवर जो खनीत। में परनल आपके स्वहोच 59 59 messagingffentlich तो हम अब। है यह देना नरे विरा तुम्हें बताहे वह सिस्ट केती महीदी तुम्हेरों से आप अपना पूपत रखो इसलिए मैं लोगों से पी लफरत करता हूँ ये जगे कोई बार नहीं है उत्रो उत्रो अब यहां के नियम सुन लो यहां का एक भी समान इधर से उधर नहीं होना चाहिए यहां पर धूमरपान, मद्यपान, ऐसा कोई भी पान करने की अनुमति नहीं है, मेरी ना कुद्टे से भी तेज है मैं कुछ भी सूम सकता हूँ तुम यहां परफ्यूम भी मेरी अनुमति वेना नहीं लगा सकता हूँ चल संभू सर नेक्स टाइम बाहर जा के स्मोक कर लोंगी वैसे भी में परफ्यूम डियोडरन यूज नहीं करती जूट, जूट बोल रही हूँ तुमारे पास से तो खुश्बू आ रही है यह मेरी नाच्रल फ्रेग्रिंस है नामुमकिन तो ठीक है मत मानो वैसे भी तुम्हें चीज़ों से तना लगावती है हटो वियोडो यह मेरी ओजीडी है इसके बारे में तुम्हे समझारे की मुझे कोई जुरूत नहीं है क्या? सैम्बुजी यूनो यूरी रिली फॉनी राइट अच्छली तुम्हारे साथ रहने ही लायक हो कोई तुम्हारे साथ रह भी नहीं सकता ये सब कहने वाली तुम कौन होती हो तुम्हारे परिवार ने तुम छोड़ दिया और तुम यहां मेरे सीने पर बैठकर मूम दल रही हो मूम भी बैठकर अवं दिए रही हो अवं दिए रही हो पावतिकाव क्या चाहिए तुम्हे गुड़ा अफ्रणून अवंतिका मैं यहां कल रात के लिए तुमसे माफी मांगने आया हूँ मेरा वो मतलब नहीं था तो फिर बोलो क्या सॉरी इसके पच्चातात के लिए क्या मैं तुम्हें डिनर पर ले जा सकता हूँ जहां सिर्फ हम दोनों जहां शेफ सिर्फ तुम्हें वसंद का खाना बनाए देखती हूँ मेरा क्या मूट बनता है इसके पैसे देदेना मुझे लगा था हम किसी महेंगे रेस्टराउन जाने वाले हैं पर मुझे तो पता ही नहीं था कि सैम मक्ही जूस है अवंतिका ये पहली बार है जो मैं किसी के लिए खाना बना रहा हूँ इसी का तो मुझे डर है आजाओ गर्मा गरम और लजीज खाना रढ़िये इसे गरम खाओ तो ही अच्छा लगता है अगर बुरा लगे तो मुझे माफ कर देना क्यों न हम सोफे पर आराम से बैठ कर टीवी देखते हुए खाएं हम पहले याँ खा लेते हैं फिर सोफे पर बैठ कर टीवी देखेंगे ये अच्छा उप्शन रहेगा नहीं ओके मिस्टर ओसी डी सर अच्छे बच्चों की तरह हम यही पर बैठ कर खाते हैं ठीक है चीर्स येलो ब्रेड तेंक्यू सुनो अवंति का मैं तुम्हारे बारे में जादा जानता नहीं कुछ अपने बारे में बताओ न मैडम आराम से मैं हैदरबाद में पैदा हुई थी जब मैं साथ साल की थी तो अपने मामा पापा दीदी के साथ यहां शिफ्ट हो गई उसके एक साल बाद अमायरा का जनम हुआ मतलब तुम घर में मजली बैन हो अनन्या दीदी देल साल पहले एक कार अक्सिडेंट में उनकी और उनके हस्बिन की मौत हो गई हे भावान आम सॉरी इस ओके बट अमायरा वो जली मेरी जान है माई बेबी ज माई एवरिधिंग उसके बाद मैंने कॉलिज जॉइन कर लिया फर्स्ट यह में अमित नाम के लड़की से सेकिन यह में मैं अमित के साथ लिजबन भाग गई इससे मेरी पेरिंट्स को बहुत दुख हुआ और वो अमायरा के साथ इंडिया चले गए उन्हें फिर कभी मुझ से बात नहीं की उन्हें ये भी नहीं पता कि मैं जिन्दा हूँ या नहीं पर कभी गभी अमायरा से बात होती है अमित के बारे में उनकी राय सही थी मेरा और अमित का साथ कुछ ही पलका था उसके तीन साथ बाद में वापस पोड़ चुकला गई इसी वज़ा से मेरी पढ़ाई पूरी नहीं हुई और मैं एक वेट्रिस बन गई तो मैं नहीं लगता कि तुम्हें अपने मुमी पापा के पास वापा जाना चाहिए मैं अमित के साथ उनकी मर्जी के बिना भागी थी अब वापस नहीं जा सकते अब फैसला करने का हग मुझे नहीं उन्हें है Hopefully, someday, I miss them अमेरा हम्हम हलो हलो, हमेरा हलो मियो का मोबाइल है यहां इसका नेटवर्क प्रप्रोब्लम है तुम मेरा फोन उस कर लो हम्हम शूर हम्हम हाँ बेबी मेह हूँ यह किसका नंबर है? यह मेरे रूममेट का नंबर है इसे भी सेप कर लो एमरजंसी में इस पर कॉल कर सकती हो रूममेट? बताया था ना साम बशिवर राओ के बारे में जिसके साथ मैं टेंपररी रूम शेयर कर रही हूँ हम्हम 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 वह तेरे साथ है क्या? बोलना तो बात क्यों ने कर रहे है तेरे पास की मैचाए क्या? हाँ यही है मैं बाद में बात करते हूँ आइ लव यू बाइ बाद में बात करते हूँ बाइ हाट ओल्ड मैं इम सो सारी मैं तिशु लेकर आदी हूँ और इसे साफ कर देती हूँ चिल अवंतिका वेरी वेरी हॉट ओल्डर मैं को इससे कोई फर्क ने पड़ता तुम्हें पता है कि मैं कितना हॉट हूँ पर मैं कितना घुल हूँ यह नहीं पता कितना देए झाल Cake एहाया? एहाया? को आहाया? Um. Uno? Maß एाँ? Aaahh? Ahhh! Okay. कि एडिछी और देट कि लाद झेट रडी कि व्र। से हम एड़िए प्र। लुँड़ नि-प्र। प्रफ्राइब तुम्हें कसरत करनी जाहिए। हारी बरी लड़कियां जो बसंदें तुम्हें। चलो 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 रुक्यों गए। चलो ठीक से करो वान। कम आन। ओके साम्भू, यह तो बताओ, अगला प्लान क्या है। सारा प्लान बनाया जा चुका है। रेमोट देना। हमारी पहली टागट होगी, मेरी बहन श्वेता। मुझे नहीं पता श्वेता। वो मेरे मुझे कैसे पता होगा। पीपर सम्हाले का काम तो तुम्हाला था। पता नहीं कहां चले गए। तुम्हारे पास कोई और काम नहीं है। हमेशा घर में ही रहते हो। और क्या करूं। मैं ये सोच कर आया था कि शादी के बाद मैं विदेश में रहूंगा। जब यहां आया तब पता चला कि मुझे यां बच्चों के डाइपर बदलने के लिए लाया है। इस घर में पेंट तुम नहीं ये पेंटी है। तुम तो जान बुचकर कोई में कूद गए। तुम्हारी जिन्दकी तो नर्क बन चुकी है। मुझे तुम पर दया आ लिए। हमारी दूर्जी शिकार होगी संगीता। जो लाया है, मंतलता। लाया है म माम ये कोई स्टाइल नहीं अची लग रही है। मेरी बेटा स्कूल के लिए परफ़ेक्ट है। अच्छी लग रही है। बह्त और के बिवाइंसंगी पर दिए स्टाइल भुल नहीं थारे था। नहीं नहीं तो अब मैं तुम्हें स्ट्राइल दिखाते हैं यहाँ दिखा हूँ इसे कटकर ले हूँ क्या अवन दिखाने है सकी वो खोड को समझती गया है यह तो सा सर बत्तमीजी है मैं अभी उसे फोन करता हूँ और तुरंत उसे ब्रेक अप करने के लिए भोलता हूँ अपना मुबन रखो इतनी बड़ी बात भी नहीं है पर मेरे लिए वो समझती क्या है अभी वो परिशान है परिशान वो नहीं है संगीता परिशान मैं हूँ वो मेरे परिवार की बिजदी करे और मैं देखता रहूं कभी नहीं अब छोड़ी करो वो लड़की यहां तुम्हारे लेनी आई है मा के लिए आई है बया कर रही है हमपर और कोई लड़की होती ना तो तुम्हारे हट्टी पस लिए कर देती समझे तू मेरी बात सुनो वैसे भी तुम्हारे पास कुछ चीज हमें बचा है मेरा मतलब है तुम्हें जल्दी कुछ करना चाहिए ना हमारी बहुत मान जाओ स्वारना अर तेरी बारी है इस पर पहले आवंदीका का हक है रहे ना जाओ वारे दूपनेश स्वारना जाओ आओ मुझे बच्चाए इस भी बच्चाए आप शेंशुई माने वाली है तुम्हें मेरे फेस पे लगा रहे आप चलो खाव लो, आंटी, आपकी बच्चों की उम्रु दिखकर लगता है कि आपकी टिकट जल्दी कटने वाली है, हाँ, कौमा की बाद आप पर फुल स्टॉप लगना जीए, हाँ, कहीं आप अमर होकर तो नहीं आई है न, ऐसा लगता नहीं कि आप ज्यादा दिन टिकेंगी, हाँ, हाँ अब अंतिगा, ये तरीका तुमारा मा से बात करने का, ए, शांत हो जाओ, ठीकी तो कह रही है, सभी कहते हैं, मेरी जीवन रिखा बहुत नम्बी है, सज बोलने के लिए, हिम्मत होनी चाहिए इनसान में, मैं इस गर से कभी नहीं जाओंगी, कहीं नहीं जाओंगी, यहीं यह आइडिया तो फ्लॉप हो गया, तुम्हारी बत्तमीजी पर भी, इन लोगों को तुम देवरी नजर आ रही हो, कोई बात महीं सैम, मेरे पास भी कमी नेपन का सर्टिफिकेट है, अब मैं से अपना ए सर्टिफिकेट दिखा दिखाती हूँ, मतलब? मत करो सर, शुब काम में उंगली करना अच्छी बात नहीं होती, लेकिन मैंने तो भोड़ दिया, प्लड़ी साइको फैमली, हाँ? अच्छा, मजा कर रही हूँ, मैं सेक्सी नहीं दिखती, ये ड्रस मेरे हस्बन ने मेरे बादे पर गिफ्ट की थी, मुझे लगा ये पकवास है, पर अब अच्छी लग रही है मुझ पर, अच्छी नहीं, बहुत सादा होट लग रहे हो, ये कौन सा पर्फ्यूम है? वही है, पुरानी वाली, मैंने श्वेदा को नया वाला दिलाया था, लेकिन उसने मुझे नहीं बताया, देखो तो, हाँ, हाँ, सही बात है, हाँ, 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 चोला रूपको ना, हाँ, पहाँ आये, अब अभी सच्छा तो, मेरे जाक रियों सब देख रहे हैं ओए थैंक यू अरे लेकिन बाद क्या है हाँ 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 क्या तुमने सोड़ ना को किस किया हाँ उसकी तो आलत खराब होगी होगी तुमने देखा नहीं अपने हास्बन को बेडरूम में लेकर तए हाँ उसके बाद क्या हुआ हाँ साल चलो ओके तुम चलो मुझे जरूरी काम है तुड़ा लेट होगा चले गा ना तुम कहा जा रही हो क्या साल दो क्या साल दो तो रास्ते मिया है मैं तुमे चोड़ देता हू अरे वह किस किस इधर आना लाइफ में रोमैंस नहीं और नाम की शुरवात में किस किशोर बोला करो बात हूँ वहाँ पर एक जल्दी चले जाओ बात तो सुन मुझे रोल पेपर चाहिए थोड़ा अर्जंट है रोल पेपर हो या पेपर रोल हो क्या फर्क पड़ता है काम तो एक ही करता है अरे यार यह मतलब नहीं है मैं सुट्टा की बात कर रहा था सुट्टा मतलब क्या चीज़ अरे सुट्टा नहीं जाबता नहीं गाजा मतलब फ्लाइट सुट्टी ने आपको पकड़ा नहीं अरे मैं इसे चट्टी में चुपा के लाया हूँ यह पूरी तरह से इलीगल है सर इसके लिए आप अरेस्ट भी हो सकते हो सर यह आप एंटी सुचल और एंटी नेशनल हरकत ही कर रहे हो ठीरी बोलना ठीरी बोल एक हफते से मैंने सुट्टा नहीं मारा कोई कोना डोड़ कर सुट्टा मारने में क्या बुराई है कहीं किसी ने आपको पकड़ लिया तो क्या अच्छा लग रहे है सर आप खुद सोचिए इसके अंदर जाते ही अब जाकर पंच्छी आजाद हुआ है अब इसे उडान भाटी है पर इसका क्या मतलब हुआ तूने देखा हाँ देखा मैंने अब देखना ये अच्छा आसन है मेडिटेशन इस दा सॉलुशन फर एवरी हैड़ेक एक इशूर तो यहां क्या कर रहा है चक्र गैस अब कर देंग जा यह गर में इतना धुआ क्यों भेला रखा है क्या क्या कर रहा है I don't know but it's crazy मुझे कुछ भी याद ने आरा मैं सब कुछ भूल गया हूँ अरे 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 ओ जस्तिन टिंबर भाई तो वो क्यो रहा है भाई मुझे याद नहीं है तो पर किस बाद के लिए रो रहा है जो भूल गया उसे याद कर रहा हूँ तुने बहुत अच्छा किया किशोर जो इसे जला दिया सभी को जन्नत की सेर करा दी वैसी ये सैम कहां पर है उसके प्लैन के बारे में मुझे कुछ पता नहीं चल रहा क्या रे मैश तो हमेशा मेरे बेटे के पीछे क्यों पड़ा रहता है मैं कुछ नहीं करूँगा सत्तिकी हमेशा जीत होती है समझी दी जी मुझे ये कहते हैं शर्म नहीं आ रही है पर वो लड़की क्या ना मुझा अवंतिका वो लड़की स्मार्ट बनकर निकल गई और आप लोगों को जरा भी बुरा नहीं लगा वो बहुत अच्छी लड़की है वो सैम की दीवानी हो गई है पर उसकी दीवानी उसके बरताब से मैच क्यों नहीं हो रही है उसकी बात का आपने जवाब क्यों नहीं दिया अच्छा देदी मैं एक बात पूछू पूछ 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 वो सायम को लेकर चली गई फिर भी आपको कभी अकेला मैसूस नहीं हुआ मैं बस अवे उसे अपने सिर पर ऐसे ज्यादा चड़ने मत दीजे दी अगर आप ऐसे ही सहती रही न तो वो आपके बेटे को ही आपसे छीन लेगी फिर आप क्या करेंगी तब कैसा लगिए आपको कभी सोचा है इस बहरे में एक किशूर जाकर गास बागी करते हैं ऐसे क्यों खड़ा है लग रहा है जैसे कोई छेमिया अपने कस्टमर का इंतजार कर रही है छेमिया आप मुझे कुछ याद आ रहा है रोफल, आइनाद तो मुझे तो दे लूूँज़्द टैंकी खाली करने I don't know आखर मैं यहाँ पर आया क्यूँ हूं? कुछ यार्ड ने आरा सौरी यार यू कम कम आ जाओ सर ठीक है मैं ही आता हूँ शर्माने से कुछ नहीं होगा हेई मुझे मारेगा तू ही भगवान इसकी आखे इतनी लाल क्यों है लगताई से जूर से लगी हुई है ब्रडी डार्क फेलो मुझे होशयार रहना पड़ेगा सौरी सर पहले आप जाइए मैं बाद में आउंगा सर मैंने सौरी बोला न सर कुछ तो बोलिए न सर जब मैं बोलू तब मत बोलिए मेरे बाद बोलिए ठीक है सर मैं तीन तक गिंती गिनुँगा फिर आप बोलना, सर, ओके वन मैं एक नमबर करने आया हूँ मैं यहाँ एक नमबर करने ही तो आया हूँ हाँ, माईरा हलो, मैंने अभी तेरा मेसेज पढ़ा तो अमित से मिलने क्यों गई है तो अधिमाद को चीक है, आयो ग्रीसी रिलाक्स, रिलाक्स किडो इस नॉट लाक्स किडो, अभी बी उसके साथ है उसने मुझे बताया कि वो अभी लिस्बन में है और वो मेरे पैसे लोटाना चाता है बस वही लेने जा रही हूँ लिस्न, लिस्न, तुम्हें यह सब करने की ज़रूरत नहीं है अभी क्यो अभी घर आजाओ अमायरा प्लीज, मैं नहीं चाहती, तुमसे दुबारा मिलो अच्छा, मैं बाद में बात करते हूँ अभी पास से जो अभी पास से जो बाई अमायरा दिल में प्यार बचाने शायद लेकिन यार तो आज भी हूँ ना तेरा कम आमिद अरे कम ना बाबा आमिद गाइज, कुड यू प्लीज शो, शो मैं, प्लीज, प्लीज, प्लीज गएड अमिद मेरे पैसे दो, मुझे जाना है बैठो ना यार इतने सालों बाद मिले हैं दो-चार बातें तो कर ले, तुम्हारे पैसे हैं दे दूँगा मैं बदल गया हूँ यार हलो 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 साम, मैं अमायरा अवंतिका के छोटी बहन हाई अवंतिका कहीं बहार गई है मैंने तुम से बात काने क्लेए फोन किया है तुमने उसे अमीद से मने के लिए क्यों भेज दिया मैं समझा नहीं तुम्हें नहीं पता वो क्या कर सकता है तुम्हें पता उसके साथ क्या किया था भही आमिट, I don't want to talk about the past सी तुम जरा भी नहीं पतली आमिट इतने सालों बाद हम मिल रहे लेकिन तुम जब से आयो तब से ही साला फोन बज़े ही जा रहा है आमिट, give me my phone अरे, chill यार आहीं दूँगा, phone ही तो है and now, let's have a conversation आमिट, don't be ridiculous give me my phone मैं तुम से बात कर रहे हूं मेरा phone दो I'm being ridiculous really अपनी एक्स गर्फरेंड से मिलना या था सुचा बिना किसी डिस्टरबंस के बातचीत करेंगे I was being so sweet to you I even offered you to pick you up but you refused wow Amit, you know what मुझे अब जाना जाही just give me my phone and I'll leave अरे, आप दे यार just because I didn't let you talk to this this Samhashiv Rao है को इपन का थाका को इए? हीविट, हीविट is this the guy you're seeing these days come on, tell me, tell me sir, you need to keep your voice down no, I won't keep my voice down no, sir, please I paid you good money and I will talk to my girlfriend as I please, please, shut up please what stop, Amit sir, if you don't lower your voice I need to call the cops please call the cops just give me my phone and I'll leave I'm telling you, please if anyone of you guys touch me I'll break your face just take this man out I'll break your face आपर कर दो debu भी हो शरूफ कर दो दो जो जो हो ए। Sam, तो मिना वे अज़ा है हुँज मैं आपर के है जब आपास से एकरागी जबगा जब पॉर भाग Sam, Sam Sam Sam, जी Sam Sam तो ये है तेरा संभाशिव रहा है अरे पाप्रे अरे मैंने तो सुचा था कोई जवान लॉंडा होगा ये तो आदा बुठा निकला रे तो सुचा रहा है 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 तो सुचा रहा अजडिए, अजडिए? ईख! यह रगो, तो आने बस तुम इतनी बड़ी बेवकूफ हो, अगर कोई तुमें दुबारा मारे, तो उसका सिर फोड़ देना, या फिर मुझसे कहना, मैं तुम्हारी साथ हो, क्या करें, कोई ऐसा कर भी कैसे सकता है, उसकी हिम्मत कैसे हुई, तुम एक हिम्मती लड़की हो, वैसे तुम इतनी तुम इतनी बाते हैं, कोई भी फोड़ी पाते हैं, तो फोड़ी फोड़ी बड़ी को, मारो इस कमीने को, भोलो भोलो, एक बर फिर से बोल के बता ना, तुम है यह साथ है, कम, इस बीटिफुल आट यह, यह, बड़ी मच, मुझे कुछ कहाना है, मैं गुछ सालों से, नही पर मेरे क्लाइंट्स हैं कि हमेशा रिजेक्ट कर देते पर इस बार मैंने जो परफ्यूम बनाया है उन्हें वो बत पसंद है तुम देखोगी तुम्हारी मैक कर सालागा कल हमारा एग्रीमेंट खत्म होने वाला है आज तुम्हें सब इसे जगड़ा करके सब खत्म करना है फिर तुम कहीं भी जा सकती हो क्या हुआ बॉस आपने यहां पर बुलाया मैं अकेले नहीं रहना चाहता यह आपको मुझसे नहीं किसी और से कहना चाहिए बॉस अवंतिका है न मुझे नहीं पता है बॉस कि आपको एशास हुआ है या नहीं यू आर इन लव आप उसे कहते क्यों नहीं बॉस एथु क्या कह रहा है मेरी उम्र देख औरवंतिका की उम्र देख आपको और लड़कें के साथ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बॉस तो फिर अब क्या प्रॉब्लम हो गई तो समझा नहीं यह लड़की उन लड़कीयों से अलग है वो सब आने जाने वाली थी मैं उन लड़कियों के लिए कभी सीरिस नहीं हुआ पर ये लड़की सबसे अलग है मैं यही सोचता था कि मैं हमेशा अकेला ही रहूँगा पर जब से अवंतिका मेरी जिंदेगी में आई है उसकी हसी, उसका बोलना, उसका खुस्सा मैं अवंतिका को कभी भोल नहीं पहूँगा मैं जानता हूँ मैं उससे कुछ नहीं कह पहूँगा मुझे डर है मान एक बार मुझसे गाता कि हर चीज़ का एक सही वक्त और सही उम्र हो दिये बिटा और उस वक्त मैं नहीं समझा कि जिन्दकी के सही माइने क्या होते है यह बहुत खुबसूरत है पर अब जाके मुझे एसास हुआ कि बहुत देर हो चुकी है अगर अब मैं अवंतिका से पने दिल की बात कहूँ यह एक खुदगर्जी होगी कैसी खुदगर्जी बोस आपको लगता कि उमर भीच में आ रही है कभी आपने उससे पूछा क्या एक बार वो नादानी में गलती कर चुकी है मैंने चाता है कि यह गलती उससे दुबारा हो अवंतिका के लिए यह अच्छा होगा कि मैं उससे दूर चला जाओ क्योंकि अब कुछ बुरा हुआ तो वो बर्दाश्ट नहीं कर पाएगी देदी आपके बेटे को तो अपने और पराय से कोई मतलब नहीं है और आप हमेशा अपनों के लिए ही जीती है मुझे अब सिर्फ इसी बात का डर है वैसे अब कुछ भी हो पर मैं हमेशा आपके साथ ही हूँ ए ऐसी बाते क्यों कर रहा है जब भी बुलाओंगी तुझी दौर कर आना पड़ेगा दीदी का ख्याल रखना नमस्ते बामा अब मैं चलता हूँ अब मैं चलता हूँ वो जल दिया जाएगा अंतिगा जैसी बात हुई थी तोवारा फाइनल चेक रेडी है काम पूरा हो तो यह मिल जाएगा अब मैं चलता है बुद। जोन वरे आज सारा खेल खत्म हो जाएगा अरे अमेंतिका खाना अच्छा बना है अवंतिका को आने दो खालो हाई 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 माम आपको कुछ चाहिए माम अवंतिका कुदू बेटा अवंतिका गुभी के पराठे क्या हुआ अवंतिका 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 बात यह है सैम के पापा को गुभी के पराठे बहुत पसंद थे वो हर संदे गुभी के पराठे ही खाते थे उनके जाने के बाद हम उनकी यात में हर संदे गुभी के पराठे ही बनाया करते हैं किसी हॉरर फिल्म भी कहानी लग रही है यह वो तो मर चुके हैं आप हमें क्यों टॉचर कर रही हो मुझे लगता है आपने दिन रात उन्हें यही एक चीज खिला खिला कर मार डाला और आप मुझे भी मारना चाहते हो स्टूपड पीपल प्लडी सेंटिमेंट्स मुझे लगता है इनके मरने के बाद यही टॉचर हम सबकी साथ भी होगा वो तह है तुम्हें कुछ कहना है बताओ मुझे तुम्हारी परवरिश में मैंने कहां गल्दी कर दी बताओ मुझे तुमने मुझे जाने दा बेटा मुझे पता है तुम इससे नाराज हो पर हमने तुम्हारे साथ क्या खलत किया मैं तुम्हें इस परिवार का इस्सा मानती हूँ हम तुम दोनों से बहुत प्यार करते हैं हम हमेशे तुमारे भले की ही सोचते रहते हैं चाहते हैं कि तुम दोनों हमेशा खुश रहो बोलो कहां गल्दी हो गई हमसे तुम दोनों हमसे नफरत करते हो ना तुम सही हो, मैं ज्यादा दिरों की मेहमान नहीं हूँ बस जाने से पहले तुम दोनों को खुश देखना चाहती हो पर मैं पर अब मेरे अंदर इतनी शक्ती नहीं है बेटा जाओ यहां से फर्क नहीं पड़ता तुम दोनोंने क्या सोचा पर जहां भी रहो खुश रहना जाओ रहना यहां बडाख जाओ रहना जाओ अवन्दिगा अवन्दिगा बोलो यही फाइनल पेइमेंट ही न किस तरह के इंसान हो तुम तुम्हारे अदर फिलिक्स नहीं है इस सब के बाद भी मा से शादी की बात अग नहीं की वो तो सिर्फ इतना चाहती है कि हम दुनों खुश रहे जानते हो सचा कौन है तुम्हारी मा अगर तुम्हें शादी नहीं करनी है तो जाकर उनसे कह दो उनके सामने सच बोल दो और सब ख़त्म कर दो पर मैं उनके जजबातों के साथ इस तरह नहीं खेय सकती सैम आगे तुम्हें एमोशन से इतना डर क्यों लगता है जानते हो इस दुनिया में लाख हो ऐसे लोग होंगे जिनका अपना कोई नहीं होता है और एक तुम हो जिसके पास अपनी फैमिली है जो तुमसे इतना प्यार करती है पर तुम्हें उसे कुई मतलब नहीं मुझे तुमसे कुछ कहना है सैम I am hopelessly in love with you पर अगर तुम अपने मा की प्यार को ही नहीं समझ पाए हो पर मेरे प्यार को क्या समझोगे तुम्हें कॉंट्राक की पड़ी है ना कॉंट्रेक करना है ना घिम में अपनी मां के आसों की तुम्हें कदर नहीं है ना एक दिन आएगा जब तुम पचता होगे पर तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा क्या हो और नहीं सोड़ना बैठो मुझे आप लोगों से कुछ बात करनी है मैं और अवंतिका कभी प्यार नहीं करते थे उसने मेरे ही कहने पर प्यार की एक्टिंग की और शादी के दिन भाग गई और अगर सच कहूं तो उसके ऐसे बरताव का कारण मैं ही हूँ पाप किया मैंने अवंतिका यहां से रोदे वे चिली गई वो आप लोगों से नजरे भी नहीं मिला पा रही थी जहां वो कुछी दिनों में आप सब को समझ गई थी मैं इतने सालों तक आपको नहीं समझ पाए मैं शादी कैसे करता मैं तो आप सब को दुख पहुचाना चाहता था क्योंकि तब तक मुझे किसी भी लड़की से जरा सब ही प्यार नहीं हुआ था पर उसके मुझ से दूर जाने से मुझे हैसास हुआ कि मैं आप सब लोगों के बगएर नहीं जी पाऊँगा मैं यही कहना चाहता था मेरे जैसा परिवार किस्मत वालों को ही मिलता है मैं दो हब सब की माफी का हखदार भी नहीं हूँ पर अवंतिका को माफ कर देना मैं आपको कुछ नहीं हो मैं आप मेशा हैसी रहो मैं हर दिन यह प्राथा करूँ मैं आपको कुछ नहीं की मत बनाना तो तुम्हें मुझे प्राथा तुम्हें कभी यह नहीं सोचा कि मैं क्या चाहती हूँ तुम्हें बस पैसला ले लिया जब आप दो हाँ छी ईसें सेंप आवंतिका अभी अभी आपको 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 यह सुच्जसाम आप तुम्हें शादी करोगी यह इप नाटके आपको आजाओ मा तुम्हें आणा आणा मा तुम्हें आओ ना और मिखा हुआ है।